नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Study With Ravi पर। दोस्तों, इस क्लास में हम वीकली करंट अफेयर्स पढ़ने जा रहे हैं, जिसमें दोस्तों हमने 28 अप्रैल से 5 मई तक के सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को शामिल किया है। सभी प्रश्न दोस्तों आपके इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड हैं, जो आने वाले एग्जाम्स में सीधे देखने को मिल सकते हैं। तो चलिएगा शुरू कर लेते हैं आज की अपनी इस क्लास को, जिसका पहला प्रश्न रहेगा, अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महासंघ ने हाल ही में किसे ग्रैंड मास्टर की उपाधि से सम्मानित किया है? तो ये क्या है दोस्तों, वैशाली रमेश बाबू को। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी। डिटेल जानेंगे दोस्तों। अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महासंघ ने भारत की युवा शतरंज खिलाड़ी वैशाली रमेश बाबू को ग्रैंड मास्टर की उपाधि से सम्मानित किया है। कोनेरू हम्पी और हरिका द्रोणावल्ली के बाद वैशाली तीसरी भारतीय महिला ग्रैंड मास्टर हैं। ठीक है, तो भारत की यह तीसरी महिला ग्रैंड मास्टर बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार ने किस आईआईटी को स्वदेशी रूप से विकसित कॉम्पैक्ट इन्वर्टर पर पेटेंट से सम्मानित किया? तो ये क्या है दोस्तों, आईआईटी पटना को। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी। डिटेल जानेंगे दोस्तों। भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान पटना को भारत सरकार के पेटेंट कार्यालय की ओर से स्वदेशी रूप से विकसित हल्के, कॉम्पैक्ट और आसानी से ले जाने वाले इन्वर्टर पर पेटेंट से सम्मानित किया है। आईआईटी पटना के पास 20 वर्षों के लिए इस टेक्नोलॉजी के कमर्शियल उपयोग पर कॉपीराइट होगा। ठीक है, तो ये जो पेटेंट दिया गया है 20 साल के लिए दिया गया है। तीसरा प्रश्न है, भारत ने स्मार्ट पनडुब्बी रोधी मिसाइल का परीक्षण किया, इस यह किसके द्वारा तैयार किया गया? तो ये किया गया था दोस्तों डीआरडीओ के द्वारा। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी। ठीक है, तो याद रखिएगा कि इस पनडुब्बी रोधी मिसाइल का जो परीक्षण किया गया इसे तैयार किया था डीआरडीओ ने। ठीक है, भारत ने उड़ीसा के बालासोर तट पर supersonic missile assistant release of torpedo पनडुब्बी रोधी मिसाइल प्रणाली का सफलतापूर्वक परीक्षण किया। स्मार्ट अगली पीढ़ी की मिसाइल आधारित हल्के वजन वाली टारपीडो डिलीवरी प्रणाली है। इसे रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन मतलब डीआरडीओ द्वारा डिजाइन और विकसित किया गया। आपको कमेंट करके बताना है कि डीआरडीओ का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है।
चौथा प्रश्न है, हाल ही में भारतीय नौसेना के उप प्रमुख का कार्यभार किसने संभाला? तो भारतीय नौसेना के उप प्रमुख का कार्यभार संभाला है दोस्तों कृष्णा स्वामीनाथन ने। राइट आंसर रहेगा option A. Friends, vice admiral Krishna Swaminathan ने 1 मई 2024 को नौसेना उप प्रमुख के रूप में अपना पदभार ग्रहण किया है। पांचवा प्रश्न है फ्रेंड्स, विश्व ऊर्जा कांग्रेस 2024 का आयोजन किस देश में किया जा रहा है? तो विश्व ऊर्जा कांग्रेस 2024 का आयोजन ये दोस्तों नीदरलैंड में किया जा रहा है। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी। छठा प्रश्न है, भारत की पहली बहुउद्देशीय ताप और बिजली ग्रीन हाइड्रोजन पायलट प्रोजेक्ट की शुरुआत किस राज्य में हुई? तो हाइड्रोजन पायलट प्रोजेक्ट की शुरुआत दोस्तों हिमाचल प्रदेश में हुई है। सही आंसर रहेगा ऑप्शन डी। सातवां प्रश्न है, जेरेमिया मानेले को हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया? तो ये किया गया है दोस्तों सोलोमन द्वीप। ठीक है, तो सोलोमन द्वीप के नए प्रधानमंत्री बने हैं जेरेमिया मानेले। ठीक है, ये जो है दोस्तों सोलोमन द्वीप, तो यह है दक्षिण प्रशांत में स्थित है। ठीक है, और इसके नए प्रधानमंत्री के रूप में जेरेमिया मनाले को नियुक्त किया गया है। आठवां प्रश्न है, हाल ही में किस देश ने अपनी नई करेंसी जारी की है? तो ये जारी की है दोस्तों जिम्बाब्वे देश ने। ठीक है, तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी। और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। फ्रेंड्स, जिम्बाब्वे ने देश में लंबे समय से चल रहे मुद्रा संकट के बीच जिंग जिम्बाब्वे गोल्ड का संक्षिप्त रूप नामक एक नई मुद्रा लॉन्च की है। इसे इलेक्ट्रॉनिक रूप से लॉन्च किया गया है। साल 2009 के बाद यह छठा मौका है जब देश ने नई मुद्रा लॉन्च की गई है। ठीक है, तो याद रखिएगा। ठीक है, जिम्बाब्वे एक दक्षिण अफ्रीकी देश है जिसकी राजधानी हरारे है। ठीक है, तो जिम्बाब्वे दोस्तों दक्षिण अफ्रीकी देश है, इसकी राजधानी हरारे है। नवा प्रश्न है, आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। ठीक है, तो याद रखिएगा कि आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 का ब्रांड एम्बेसडर गौतम युवराज सिंह को बनाया गया है। सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी। ठीक है, फ्रेंड्स, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद मतलब आईसीसी ने भारत के दिग्गज पूर्व क्रिकेटर युवराज सिंह को आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। इससे पहले आईसीसी ने क्रिस गेल और उसेन बोल्ट को पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया था। ठीक है, टी ट्वेंटी विश्व कप का जो आयोजन किया जाएगा तो वह दोस्तों वेस्ट इंडीज़ यूएसए की संयुक्त मेजबानी में किया जाएगा। ठीक है, तो याद रखिएगा कि 2024 में दोस्तों जो टी ट्वेंटी विश्व कप का आयोजन किया जाना है तो वह वेस्ट इंडीज़ और यूएसए मतलब अमेरिका में किया जाएगा। दसवां प्रश्न है, विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस प्रतिवर्ष जो मनाया जाता है दोस्तों तो वह मनाया जाता है तीन मई को। सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी। ठीक है, और एक मई को दोस्तों मजदूर दिवस मनाया जाता है। ठीक है, तो ये दोनों दिवस याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। तो ये थे दोस्तों हमारे इस वीक के सभी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। ठीक है, डिटेल जानेंगे हम इस क्वेश्चन की। तो हर साल तीन मई को दुनिया भर में विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया जाता है। साल 2024 में विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस का इकतीसवां संस्करण मनाया जा रहा है। साल उन्नीस सौ तिरानवे में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने तीन मई को प्रेस स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाने का प्रस्ताव पारित किया था। तो याद रखिएगा कि उन्नीस सौ तिरानवे से हम तीन मई को विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं, जिसे इंग्लिश में बोलेंगे वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे। ठीक है, और इसे मनाने की घोषणा उन्नीस सौ तिरानवे में की गई, किसके द्वारा? तो संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा की गई थी। इस बार दोस्तों इकतीसवां संस्करण मनाया गया। ठीक है, तो ये थे दोस्तों हमारे इस क्लास के सभी महत्वपूर्ण प्रश्न। आई होप ये क्लास आपको पसंद आई होगी। ठीक है, और ये क्वेश्चन दोस्तों आपको सीधे एग्जाम में देखने को मिलेंगे। ठीक है, आज का आपका होमवर्क रहेगा जिसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है कि विश्व ऊर्जा कांग्रेस 2024 का आयोजन किस देश में किया जा रहा है। ठीक है, तो इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना होगा। साथ में बताना होगा दोस्तों आपको ये क्लास कैसी लगी। आई होप ये क्लास आपको पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक करिएगा, दोस्तों में शेयर करिएगा। आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्लास के साथ, तब तक के लिए bye. Thank you so much for watching. जय हिंद।